वैसे तो cigarette हो या cigar दोनों ही lungs और mouth के लिए सही नहीं है फिर भी बात करेंगे what's inside in cigar and cigarette दोनों में क्या difference है अंदर से और दोनों में इसे कौन सा जादा नुकसान रहा है हमारी health के लिए cigarette में nicotine होता है जो एक तरह का जैर ही है जब हम इसको inhale करते हैं तो अंदर हमारे पेपरों में टार जमा हो जाती है फिर भी लोगों को cigarette की आदत इसलिए लग जाती है क्योंकि यह एक तरह का तमाख हो है जब हम इसको inhale करते हैं यह 10 second में हमारे brain में पहुंच जाता है और इंसान को pleasure and energy जैसा feel होता है cigarette की लगने से यह हमारी health पर काफी सारी बिमारियां और प्रॉब्लम्स ग्रेट कर सकता है और cigarette की लगने से तो इंसान के दिन थोड़े ही समझो cigarette में basic component तमाख होता है, chemical होता है और filter होता है जिसको paper wrapping से cover किया होता है और cigar यह जारा खराब होता है क्योंकि यह पूरा बाहर से और अंदर से तमाखो के लीव से बना होता है smoke करने पर यह जारा nicotine inhale होता है और एक cigar पीलिया समझ लो डबी पीली cigarette की